हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात कर रहे हैं सीरियल Ghum hai kisikey pyaar main से जुड़े उस सवाल के बारे में अब जो लोगों के मन में लगातार बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि यार दोस्तों इतने दिनों से लगातार देख रहे हैं कि सई और विराट के बीच में आर्ग्यूमेंट्स जो हैं वो इतने बढ़ चुके हैं कि सभी लोग बहुत परेशान हो गए हैं। सवाल उठता है तो ये आखिरकार अब सिचुएशन ठीक कब होगी और दोनों के बीच में कब होगा प्यार का इजहार, और प्यार का इजहार तो दूर, दोनों के बीच में नॉर्मल सिचुएशन भी कब होगी, क्योंकि अभी तो सिर्फ लड़ाई और सिर्फ लड़ाई ही देखने को मिल रही है। तो आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में डिटेल में सब चीज़ों के बारे में, क्योंकि इस वीडियो में काफ़ी कुछ आपको ऐसा पता चलने वाला है जो कि आपको हैरान कर सकता है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि जब भी मैं नया वीडियो डालूंगा उसके नोटिफिकेशन भी आपके पास पहुंच जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले आपको बताता हूँ कि दोस्तों बड़ी ही हैरानी वाली बात है आपके लिए, बहुत अच्छा तो आपको नहीं लगेगा इन्फॉर्मेशन जानकर, पर मैं आपको ये बता देता हूं वीडियो के स्टार्टिंग में, वीडियो को ना खींचते हुए। दोस्तों विराट और सई के बीच में ये जो दरार है ये अब तक की सबसे लंबी बड़ी दरार आ चुकी है, और ये दरार अब तक तो थोड़ी सी ही है सम्राट के आने पर, और जो महाबलेश्वर में हुआ वो इससे तो छोटी सी दरार आई है, लेकिन अब आने वाले एपिसोड में कुछ ऐसा होने वाला है कि जो छोटी सी दरार है ये बहुत बड़ी हो जाने वाली है। रीज़न भी आपको बताता हूँ अभी। तो दोस्तों बताता हूँ कि आने वाले एपिसोड में जो है पत्रलेखा दीदी वो बड़ा सब लोग बहुत जोर डाल रहे हैं कि सम्राट को रोक लो। पत्रलेखा दीदी एडवांटेज लेने वाली है और विराट को कहेगी कि विराट तुम मेरे दोस्त हो ना, तो एक काम करो मुझे बाहर मिलो अकेले में। जी हाँ दोस्तों, उस कैफे में बुलाने वाली है अकेले में। एंड इस सीन के बारे में मैंने आपको बताया, अगर आप मेरे साथ लगातार जुड़ रखे हैं तो आपको पता भी होगा। दोस्तों कैफे में उससे बुलाने वाली है और विराट भी बेचारा सोचेगा कि मेरे भाई का पूरा का पूरा लाइफ जो है वो इस डिसीजन पर टिकी है पत्रलेखा के, एंड ये पत्रलेखा मेरे साथ शेयर करना चाहती है अपना डिसीजन, तो गलत क्या है एक दोस्त होने के नाते, एक भाई होने के नाते उससे जाकर मिलना। तो ऐसे में सई ने विरा-, विराट को जो है पत्रलेखा ने कॉफ़ी पे या फिर I think lunch पर कहीं पर भी बुलाया होगा तो वहाँ पर जाने वाला है। एंड यहाँ पर जो है सई भी पहुँचने वाली है। एंड सई जब इस सीन को देखेगी, जब पत्रलेखा जो है विराट से कह रही होगी कि विराट मैं सिर्फ तुमसे प्यार करती हूँ, मैं सम्राट को कभी अपना ही नहीं सकती, तो ऐसे में दोस्तों ये शब्द जो है वहाँ पर सई सुनने वाली है एंड सई को बहुत गलत मैसेज जाने वाला है। एंड मैंने आपको कहा था कि छोटी सी दरार बहुत बड़ी हो जाएगी एंड यही वो मोमेंट है जहाँ से इसकी शुरुआत है। अब दोस्तों यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि बेसिकली तो यही देखने को मिलता है कि एक सप्ताह या फिर दो सप्ताह जो है सई और विराट के बीच में लड़ाई रहती है एंड दोनों के बीच में फिर सुलह हो ही जाती है, हालांकि बाद में वापस से लड़ाई हो जाती है, लेकिन इस बार सुलह होने में बहुत टाइम लगने वाला है, लगभग तीन से चार सप्ताह तक भी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि ये लड़ाई इस बार बहुत लंबी जाने वाली है।
हालांकि ये नहीं कह रहा कि इस बीच में सई और विराट आपको साथ ही देखने को नहीं मिलेंगे, ऐसा भी नहीं है। यहाँ पर बहुत छोटे छोटे मोमेंट जो है आपको देखने को मिल सकते हैं सई और विराट के, लेकिन ज़्यादा टाइम तो नाराज़गी में ही आने वाले तीन से चार सप्ताह आपके निकलने वाले हैं। अब दोस्तों इसके रीज़न क्या है मैं आपको बताता हूं। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि आने वाले एपिसोड में पहला तो सीन तो ये है ही है जहां पर कॉफ़ी पर लंच पर जहां पर भी सई उन्हें देखने वाली है एंड सई को बहुत गलत मैसेज मिलने वाला है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर विराट ट्रांसफ़र की बात को लेकर सई बहुत परेशान हो गया और विराट भी अब जो है सई से दूरियां बना लेना चाहता है, अपने दिल को ना चाहते हुए भी सई से दूर रहना चाहता है। और ऐसे में दोनों अब ऐसा ही चाहते हैं तो दूरियां तो कैसे खत्म हो, और यहाँ पर ये सब चीज़ें होने वाली है। अब इसके बाद दोस्तों जब सई जो है विराट का ट्रांसफ़र कैंसिल करवा देगी, उसके फर्ज के आड़े आ जाएगी, तो विराट का गुस्सा एक बार फिर से सातवें आसमान में तो होगा ही होगा। एंड दोस्तों ये सब चीज़ें जो है मिलाकर आपको बहुत लंबी चौड़ी लड़ाई देखने को इस बार मजबूर करने वाली है, क्योंकि दोस्तों सुनने में तो बड़ा ही आसान सा लगता है कि सही विराट का ट्रांसफर है, सही जाएगी डीआईजी के पास, उसे रोक लेगी, बात खत्म, और विराट मान भी जाएगा क्योंकि विराट अपने घर से भला क्यों दूर जाना चाहेगा। दूसरी बात यह है कि पत्रलेखा को वो उसके साथ कॉफ़ी पर लंच पर देखेगी, कैफे में देखेगी, तो विराट अगर बता देगा कि सिचुएशन क्या थी, मैं सिर्फ अपने भाई के लिए गया था। लेकिन यहाँ पर इतना कुछ आसान नहीं है दोस्तों। इन सब चीज़ों में आपको दो सप्ताह लगातार ये चीज़ें देखने को मिलेगी, विराट का ट्रांसफ़र, पत्रलेखा और विराट की मुलाकात। एंड इसके बीच में वो सीन भी है जहाँ पर सम्राट पत्रलेखा का पर्दाफाश करते हुए नजर आएगा। तो दोस्तों ये सब कुछ चीज़ें मिला के जो है दो से तीन सप्ताह आप आराम से मान लीजिए निकल जाने वाला है। एंड चौथे सप्ताह में जो है दोस्तों, यानी कि तीसरे सप्ताह में आपको पुलकित की एंट्री फिर से देखने को मिल जाएगी। एंड दोस्तों यहाँ पर चौथा सप्ताह जो मैं आपको बता रहा हूँ, I think इसमें सब कुछ आपको ठीक होते हुए नजर आए या फिर नहीं, इसके बारे में आपको पता चलेगा भी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है सही डिसीजन लेने वाली है घर छोड़कर जाने का। एंड फाइनली एक बार फिर से सई का जो है यहाँ पर एक्सीडेंट होने वाला है। एंड आप सभी को पता है दोस्तों कि हमारे विराट चौहान को अकल जो है उसके बाद ही आती है जब सई के साथ बहुत कुछ गलत हो चुका होता है, और यहाँ पर भी वैसा ही होने वाला है। सई के साथ जब बहुत ही बड़ा हादसा हो जाएगा यहाँ पर, तब जाकर विराट को अकल आएगी कि मैंने बहुत गलत किया, एंड एक बार फिर से वो अपने आप को गुनहगार मानकर इन सभी चीज़ों को सुलझाने की कोशिश करेगा। एंड फिर से सई का ध्यान रखेगा और नाराज़गी सई की उस समय भी बरकरार रहेगी। फाइनली मनाने का, मिलने का सीन होने वाला है। एंड लगभग एक महीना आप मान लीजिए दोस्तों इन सब चीज़ों में लगने वाला है, जब उसके बाद जाकर कहीं पर सई और विराट के बीच में सुलह होने वाली है। एंड दोस्तों एक और सवाल ये लोगों के मन में बहुत दिनों से चल रहा है और मुझसे लगातार पूछ रहे हैं, जिसके बारे में मैंने आपको बताया भी है, लेकिन मैंने क्लियरली एक बार भी नहीं बताया कि ये सीन कितने दिनों में आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि पाँच से छः महीने लग सकते हैं, पर अब मुझे सीरियल देखकर लग रहा है कि सीरियल अब लगभग तीन से चार महीने में ही वो सीन आपको देखने को मिल जाएगा। जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है और मुझे पता चला कि ये लगभग तीन से चार महीने के अंदर ही आपको देखने को मिल जाएगा जब विराट सई को प्रपोज करेगा एंड दोनों के बीच में सब कुछ ठीक हो जाएगा। एंड I think दोस्तों ये पहल जो है इस बार सही करने वाली है, यानी कि sai virat को प्रपोज करने वाली है, क्योंकि उस समय तक सई को भी अक्ल आ चुकी होगी कि भाई इतने दिन से जो ट्राई कर रहे थे ये ऐसे ही नहीं था, मेरी शादी एक सिर्फ डील नहीं है, हमारा सिर्फ नाम का रिश्ता नहीं है, हमारा रिश्ता रिश्ता है। और ये शब्द सुनने के लिए हम लोग लोग कितने एक्साइटेड है, आप लोग कितने एक्साइटेड हो, मैं कितना एक्साइटमेंट हूँ, ये तो आप ही जानते हो और मैं ही जानता हूं। अब सीरियल्स के मेकर्स को कौन समझाए कि बस इस डायलॉग को हटा दो यार, इतना सा जो डायलॉग है कि हमारी शादी शादी नहीं है, हमारी शादी एक डील है और एक समझौता है, हमारा रिश्ता सिर्फ हमारा रिश्ता नहीं है, वो घर वालों के सामने रिश्ता है, हमारे बीच में कोई रिश्ता नहीं है। अब सई को यह कब समझ में आएगा कि उनकी शादी हो चुकी है, एक साथ वो साथ एक साल रह चुके हैं एंड इसके बाद विराट इतना कुछ कर चुका है, लेकिन उससे एक चीज़ समझ में नहीं आ रही कि उनकी असल में शादी हो चुकी है। I hope makers को जल्दी ये चीज़ समझ में आए और वो लोग हमारे लिए कुछ सॉल्यूशन इसका निकाले।
इसी के साथ दोस्तों सीरियल में विराट का अंदाज़ कुछ नहीं बदलते हुए आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि विराट का अंदाज़ वैसा ही रहेगा जैसा अभी आप देख रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों कई लोगों के सवाल थे कि क्या विराट सई को मनाने के लिए कुछ अतरंगी तरीके अपनाते हुए देखने को मिलेगा, पर यहाँ पर दोस्तों आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि विराट का किरदार ऐसा कुछ भी नहीं करने वाला है। विराट अपनी ही स्टाइल में सई को मनाएगा और उसमें आपको कुछ चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे।
एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको सवाल का जवाब इसका जरूर मिल गया होगा कि दोस्तों अभी सफ़र बहुत लंबा है और मंजिल बहुत दूर है, तो आपको लगभग एक महीने का या फिर तीन से चार सप्ताह का वेट करना पड़ेगा अगर आप सई और विराट के बीच में सब कुछ ठीक ठाक सही देखना चाहते हैं तो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलेगा। कोई भी सवाल आपका मेरे साथ सीधा instagram पर शेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपके सवालों के ऊपर ही मैं वीडियोस बनाने की पूरी कोशिश करता हूं और इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेकर आता हूं। तो लिंक आपको instagram का भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you दोस्तों।